दोस्तों अगर आपकी वॉल बिल्कुल पुराना हो चुका है और आप चाहता है दोस्तों कि white cement का इस्तेमाल करके आप अपनी वॉल को न्यू बनाना चाहता है दोस्तों, तो आज की इस वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा खास होने वाला है। तो दोस्तों आज हम आपको दिखाएंगे कि पुराना वॉल किस तरह से white cement लगा के न्यू किया जा सकता है। उसके लिए दोस्तों हमें जेके white cement लेके आया है दोस्तों, और आपको आज डेमो दिखाएंगे कि किस तरह दोस्तों आप अपनी वॉल को ठीक कर सकता है। उसके लिए दोस्तों white cement में दोस्तों डीडीएल का दोस्तों फेविक्विक हम लोगों को मिक्स करना है, और white cement और जो फेविकॉल होता है दोस्तों इस दोनों को अच्छे से मिक्सिंग करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत होता है दोस्तों, ताकि दोस्तों आपका जो ब्रश होता है दोस्तों ब्रश सही तरह से चल सके। क्योंकि दोस्तों फेविक्विक डालने के बाद दोस्तों ब्रश का भी बार दोस्तों चिपक जाता है, इसलिए दोस्तों ठीक सही तरह से दोस्तों जो white cement होता है और फेविक्विक होता है इस दोनों को अच्छे से मिक्सिंग करना होगा और ब्रश लगा के चेक करना होगा कि सही है कि गलत है। तो दोस्तों अभी हम लोग मिक्सिंग कर ही रहा है और डीडीएल का दोस्तों उपयोग कर चुका है और हमारा अभी white cement रेडी हो चुका है। और दोस्तों कुछ देर बाद हम आपको दिखाएंगे कि पुराना वॉल को दोस्तों किस तरह से आप बिल्कुल भी न्यू बना सकता है white cement के इस्तेमाल करने से। तो दोस्तों क्योंकि जो पुराना वॉल होता है दोस्तों, पुराना वॉल में फेविक्विक लगाना ज़रूरत होता है दोस्तों। और आमतौर पर दोस्तों जो नॉर्मली साधारण जो वॉल होता है उसमें फेविक्विक लगाने का ज़रूरत नहीं होता है, लेकिन दोस्तों पुराना वॉल में फेविक्विक डालना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत होता है। इसलिए दोस्तों अभी हम लोग आ चुका है अपने पुराने एक वॉल में, इसमें हम आपको डेमो दिखाएंगे। तो दोस्तों सबसे पहले वॉल को अच्छे से साफ़ सुथरा कर ले और उसके बाद दोस्तों अच्छे से क्यूरिंग करना होगा, ताकि दोस्तों ये हमारा सीमेंट और फेविक्विक अच्छे से वॉल में चिपक सके। और बहुत ही अच्छे से दोस्तों हमें क्यूरिंग करना होगा ताकि कहीं भी दोस्तों सही तरह से हमारा ब्रश भी चल सके। तो दोस्तों अभी आप लोग देख सकता है हम लोग हॉरिजॉन्टल मोड पर फर्स्ट कोट दोस्तों अप्लाई कर रहा है। इसी तरह से दोस्तों आपको पहले हॉरिजॉन्टल मोड पर अप्लाई करना है और सेकंड कोट दोस्तों वर्टिकल मोड पर आपको अप्लाई करना है। और दोस्तों अगले दिन दोस्तों आपको इस वॉल को बिल्कुल भी क्यूरिंग करना है बहुत अच्छे से, क्योंकि दोस्तों आप सभी को पता है क्योंकि ये पुराना वॉल है और इसमें फेविक्विक का यूज़ किया है। तो दोस्तों पुराना वॉल हो या चाहे नई वॉल हो दोस्तों क्यूरिंग करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत होता है। तो अभी हमारा हॉरिजॉन्टल मोड पर यूज़ हो रहा है। और दोस्तों एक बात कि अगर आपको white cement से जुड़ी white cement दीवार पर कैसे लगाया जाता है full step by step video हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिया हुआ है, आप चाहे तो दोस्तों वहां जाके देख सकता है। तो दोस्तों अभी आप लोग देख सकते हैं हमारा हॉरिजॉन्टल मोड पर अभी अप्लाई हो रहा है, वो भी फास्ट कोट दोस्तों, क्योंकि ये पुराना वॉल है और पुराना वॉल को बहुत अच्छे से फास्ट कोट अप्लाई करना है। और सेकेंड कोट यूज़ करने के बाद दोस्तों ये वॉल बिल्कुल भी स्ट्रॉन्ग होगा। और दोस्तों कल जब आप सेकेंड कोट का इस्तेमाल करेंगे तो दोस्तों आपको एक चीज़ ध्यान देना होगा कि दोबारा से दोस्तों आपको फिर से फेविक्विक का यूज़ करना होगा, ताकि दो कोट फेविक्विक लगाने के बाद आपकी वॉल बिल्कुल दोस्तों हाथ से भी नहीं झड़ेगा और बहुत समय तक टिकेगा। इसलिए दोस्तों और क्यूरिंग दोस्तों कल जब आप सेकंड कोट यूज़ करेंगे तो आपको तीन दिन तक दोस्तों दिन में तीन से चार बार क्यूरिंग करना है, वॉल को भिगो के रखना है, तभी जाके दोस्तों ये ट्रिक काम करेगा और आपका दोस्तों ये जो पुराना वॉल है बिल्कुल भी दोस्तों स्ट्रॉन्ग हो जाएगा और जब इसमें आप पेंट करेंगे तो बहुत दिखने में अच्छा हो जाएगा।